चूट गया साथ धरम की अनोखी बाराद बिखर गया मोधी परिवार बेटी की उठी डोली एहम की आई अर्थी बाप बेटी की विदाई एक साथ सास बहुर बेटिया जब पहुचा साधिया के सेट पर तो यहां का महौल बेहत गमगीन था मेरा की शादी की खुशियां तो थी लेकिन एहम की मौत की नजर लग गई बेटी से पहले हो गई बाभूल की विदाई मुझे मेरा बेटा वापस चाहिए वापस चाहिए मेरा बेटा कोपी फूट फूट करो रहे हैं कोपी के आंसु ठमने का नाम ही नहीं ले रहे हैं सीन खत्फ होने के बाद भी कोपी अपने आंसुओं को धाम नहीं पा रहे हैं और मेरा को सभालना आज मुश्किल हो रहा है मेरा तो डाद को बहुत मिस्करेगी आई नहीं रहे हैं और तान्या विल डेफिनली मेस नाजीम भया के इतने लेम जोक्स और मैं इनकी हग्स भी बहुत मैस करूंगी कि वह सुपर सुपर आते थे और बोलते थे बेटा आ जाओ एहम इस दावान जिनके साथ मेरा पहला शॉट था मैं जब इस शो में आई थी रील लाइप में अपनी कुर्बार नी देने के बाद एहम टियारपी की गोहार लगाना नहीं भूले पद्वाकरों इससे टीर भी बढ़ जाए यार तो इसलिए मरा गया है कि वह ही मैं चाहता हूँ कि मेरे फैंस मुझे इतना ब्यार दे तो इसकी अटलीस में मनने वड़ी सीन के तो टीर भी बढ़े यार शो में मीरा की संसकार से शादी के दिन एहम फैसला लेते हैं कि वो मीरा का असली प्यार यानी धरम को लेकर लोटेंगे और धरम ने जबरदस्त इंट्री मारी और मीरा से दुबारा शादी भी कर ली लेकिन एहम के लिए हमारे राइटर साहब ने उससे भी ज्यादा ड्रामेटिक सीन लिखा एहम की मौत और इसी तरह से ये मौत का सीन मोधी परिवार के लिए ही नहीं बलकि एहम के बाकी को एक्टर्स के लिए भी वेहत मुश्किल साबित हुआ अफ़ोस ये चीज यार मेंने कमाई हैं दिल से क्योंकि हर इनसान को मेरे साथ साल का जो मेरा पहलू है वो सब को पता है सब को नजरा आता है वो कैसा इनसान है कैसा नहीं है तो मत जो भी हो लेकिन डेफिरिनली ये मेरी मत जो मस्ती होड़ी तरह सेट पर हो ज़रे मिसकर है आज एहम का साथिया के सेट पर आखरी दिन था एहम को फेरवल पाठी दी गई केक काटा गया चेहरों पे मुस्कान तो थी लेकिन दिल में कहीं न कहीं टीज भी थी कि अब एहम इस सेट पर शूटिंग करते हैं नहीं नजर आएंगे पर आखरी दिल से सब का इवन स्पॉर्ट बाइस से लेके ड्रेस दादा सेटिंग वदादा टेक्नीशन मेकर दादा एंड मेरी पूरी यूनिट के लिए तेहे दिल से थाएंगे सो मच भाई अब शो लीप लेगा कुछ समय बाग यकीनन नए चेहरे आएंगे और कुछ पुराने चेहरे जाएंगे क्योंकि अब मौका है साथिया के साथ छोड़ के जाने का शांतनु भटनागर मुंबई आज तक